New Zealand और Afghanistan ये दोनों ग्रुप सी में हैं और दोनों में से दोनों भी क्वालिफाई कर सकते हैं, दो में से हो सकता है एक ही क्वालिफाई कर पाए, क्योंकि इस ग्रुप में तो वेस्ट इंडीज भी है। तो ये भी इंटरेस्टिंग एक्चुअली ग्रुप होने वाला है क्योंकि मुकाबला होगा कड़ा। तो फिर आज बात कर लेते हैं। New Zealand की बात करते हैं कि ट्रॉफी कैबिनेट तो अभी भी एम्प्टी है, हालांकि खेलते हमेशा आईसीसी इवेंट्स में अच्छा है। एंड ऑफकोर्स Afghanistan, क्योंकि परिस्थितियां हो सकता है Afghanistan भी बहुत सूट करें और फॉर्मेट तो ऑफकोर्स इनको खास पसंद है। चोपड़ा जी Cricket Chaupaal में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। कैसे हो आप लोग? अच्छे हो? अच्छे हो तो अच्छे रहा करो। और जरा फटाफट से let's start talking about New Zealand. मैं सोच रहा हूँ New Zealand की बात करते हैं, साथ में Afghanistan की भी करेंगे। आज दोनों टीम्स का थोड़ा सा Preview करते हैं, थोड़ा जानने का प्रयास करते हैं क्या ताकत है, क्या कमजोरी है, क्या अपॉर्चुनिटी है। सो अगर चार सेमीफाइनल और वन फाइनल वाली टीम हो, फाइनल खेले थे दुबई में और चार बार सेमीफाइनल तक भी पहुंचे हैं, ऑलमोस्ट ऐसा लगता है सेमीफाइनल तो हमेशा ही खेलेंगे, ऐसा प्रतीत होता है हमेशा। They are that kind of a team. तो अब जो स्क्वाड है एक बार स्क्वाड पे नजर डाल लेते हैं, फिर then we'll move forward. Kane Williamson कप्तान है, फिन एलन और डेवन कॉनवे मात्र तीन अगर आपको दिखेंगे जो प्रॉपर प्रॉपर बैटर हैं, जिसमें फिन एलन और डेवन कॉनवे कीपिंग भी कर लेते हैं। ये मतलब अलग टीम है, ये बहुत ऑलराउंडर्स होते हैं इनके पास अलग तरीके के। और ऑलराउंडर की सूची अगर मैं बोलना शुरू करूंगा आप बोर हो जाएंगे, एक्चुअली लंबा है। Michael Bracewell, I like him, Mark Chapman, Daryl Mitchell, James Neesham, Glenn Phillips, सब कुछ कर लेते हैं, रचिन रविंद्रा, मिचेल सैंटनर। हाँ, तो ये हो गए बहुत सारे ढेर सारे ऑलराउंडर्स। बॉलर्स के अंदर Trent Boult, Lockie Ferguson, Matt Henry, Ish Sodhi and Tim Southee. Experience बहुत है इस टीम के अंदर और इसके अंदर विस्फोटक क्षमता भी है, इसमें थोड़ी सी रिलायबिलिटी भी है, इसमें स्पिन के अंदर वेरिएशन भी है, फास्ट बॉलिंग के अंदर विकेट टेकिंग एबिलिटी भी है और बैटिंग भी ठीक ठाक लग रही है। एक्चुअली ज़रा प्रोबेबल इलेवन क्या हो सकती है, I mean this is interesting one actually. Team आप देखते हैं तो लगता है not a bad team यार। फिन एलन के साथ डेवन कॉनवे ओपन करते हुए नजर आ जाएं। डेवन कॉनवे हम सब जानते हैं, मैं नहीं तो कौन बे, डेवन कॉनवे तो कॉनवे, साथ में फिन एलन, रचिन रविंद्रा हो सकता है तीन नंबर पे आपको नजर आ जाए। तो Kane Williamson, Glenn Phillips, James Neesham, Mitchell Santner, Tim Southee, Lockie Ferguson, Ish Sodhi और Trent Boult. That is a possible ग्यारह जो हो सकती है कि इस प्रकार की कुछ बारह ग्यारह का आप वो नक्शा देखें, थोड़ा सा शायद ऊपर नीचे बदलाव हो सकता है, बट दिस इज ऑलमोस्ट कि क्या ग्यारह होगी। अब स्ट्रेंथ इस टीम की क्या है भाई, देखिए स्पिन के ऑलराउंडर भी हैं और पेस के ऑलराउंडर भी हैं। अगर आप स्पिन के ऑलराउंडर में देखें तो मैं माइकल ब्रेसवेल हैं, वहाँ पे मिचेल सैंटनर भी हैं, वहाँ पे ग्लेन फिलिप्स भी हैं, तो ये काम करते हैं। अगर फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर देखें तो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, यहाँ जेम्स नीशम आपको मिल जाते हैं। See they are a very good team. आप डैरल मिचेल के रूप में आप देख सकते हैं, they have they have people, तो वो ना काम चला लेते हैं अपना। They have enough allrounders, allrounders बहुत हैं। बैटिंग ऑर्डर में भी इंटरेस्टिंग है, दैट्स अनदर स्ट्रेंथ एक्चुअली, जिसमें एक्सपीरियंस है, जिसमें कामनेस आपको दिखेगी डेवन कॉनवे की, आपको दिखेगी केन विलियमसन की, पर देन आपके पास फिन एलन ऊपर दिखेंगे, बाद में आपको ग्लेन फिलिप्स भी दिखेंगे, बीच में डैरल मिचेल भी दिखेंगे। It's like power house kind of a batting lineup, जिसके अंदर uh, हो सकता है कि ये ठीक ठाक आपकी पिटाई करते हुए नजर आए। तो दोनों चीज़ें हैं इसके पास, इस टीम के पास uh, वो दोनों जो एंड्स हैं जो उन्होंने बहुत अच्छे से कवर किए हैं।
वैरायटी है स्पिन में, अगर ब्रेसवेल को खिलाते हैं तो ऑफ स्पिनर मिल जाएगा। आ, उसके बाद सेंटनर है, उसके बाद इश सोडी है, I mean they have all the bases covered. उसके बाद आई मीन पेस अटैक बहुत एक्सपीरियंस है यार। फिर टिम साउदी, ट्रेंट बोल्ट और लॉकी फर्ग्यूसन, मैट हेनरी, अच्छी टीम लग रही है। New Zealand एक्चुअली अच्छी टीम लग रही है। If they I mean they tend to punch above the weight any which way, तो ये अच्छा एक्चुअली ग्रुप है। आ, इसमें क्योंकि वेस्ट इंडीज़ पुश करेगी, क्योंकि Afghanistan पुश करेगी, पर this a good team. देखिए वीकनेस मुझे इस टीम में एज सच कोई बड़ी वीकनेस नजर नहीं आ रही है, मतलब maybe death bowling, maybe कि डेथ बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं है शायद, but besides that I don't think कि कोई बहुत बड़ी कोई वीकनेस है। I will be very honest. Opportunities तो भैया इनके पास रहती है कि इतना अच्छा खेलते हो आप, आगे तक पहुंचने की कोशिश भी करते हो, सेमीफाइनल तक पहुंच भी जाते हो, कभी फाइनल भी पहुंच जाते हो, पर ट्रॉफी कहाँ है? तो ट्रॉफी ढूंढ रहे हैं, तो दैट इज देयर अपॉर्चुनिटी. और किस पे नजरें रहेंगी, किस पे निगाहें रहेंगी? Finn Allen as an opener, अगर वो बिल्कुल ना कहते हैं ऐसी वाली अगर शुरुआत दे दें तो फिर चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं। एंड then the finishers किस प्रकार से फिनिश करते हैं with the bat and with the ball, क्योंकि वहाँ एक पोटेंशियल प्रॉब्लम हो सकती है खासतौर से बॉल के साथ। और इश सोडी का क्या ये सीज़न हो सकता है, क्या ये जो टूर्नामेंट है क्या इश सोडी अपने नाम कर सकते हैं, क्योंकि एक ही है इन सबकी विश कि इश तू चल जा, और चल गया तो एकदम से कमाल कर जा। तो ये वाली सोच के साथ आ, हो सकता है ये टीम फोकस करेगी। आ, मुझे तो अच्छी लग रही है टीम, आपको कैसी टीम लग रही है प्लीज़ मुझे बताइएगा, क्योंकि I think this team has the ability to actually go all the way. कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि मुझे टीम जेन्युइनली अच्छी लगती है यार। uh, मैं साथ साथ मेरा अपना लैपटॉप भी है, ऐसा नहीं है भाई काम वाम साथ में कर रहे हैं देखो। uh, तो इसके बाद we'll move to the Afghanistan team. अब Afghanistan की बात कर लेते हैं। Afghanistan का 2010 में हुआ था डेब्यू, उसके बाद I mean they have participated, छह एडिशंस में पार्टिसिपेट किया है। हर बार लगता है कि खास तौर से जब सब कॉन्टिनेंट में होते हैं कि अच्छा करेगी टीम, बहुत अच्छा नहीं करते हैं, they tend to flatter to deceive. हालांकि इस बार टी ओडीआई World Cup में अच्छा किया था, जबकि हम ये मान के चलते हैं T20 Cricket ये अच्छा खेलेंगे, T20 से बेहतर ये ओडीआई खेलना शुरू कर दिया इन्होंने। तो अब इस टीम के अंदर क्या जो चीज़ें हैं एक्चुअली, क्यों ये ओडीआई अच्छा खेल रहे हैं, क्यों T20 अच्छा नहीं खेल रहे ना, इनकी जब आप टीम देखते हैं आपको एहसास हो जाता है। इनके दो बैटर्स हैं जो दो एक्चुअली सिर्फ प्योर बैटर्स के रूप में है, एक है इब्राहिम ज़ादरान, साथ में Najibullah Zadran. Ibrahim Zadran I don't think is cut out for T20 cricket, और उन्होंने तो इनको कप्तान बना रखा था। तो फिर अगर आप उस तरीके से सोचे तो आप कहते हैं यार कैसे चलेगा काम। रहमानुल्लाह गुरबाज और मोहम्मद इशाक के रूप में दो इनके पास कीपर हैं, ऑलराउंडर्स बहुत सारे हैं, पर स्ट्राइकर्स देखना पड़ेगा यार। अजमतुल्लाह उमरज़ाई, गुलबदीन नाइब, करीम जन्नत, मोहम्मद नबी, खरोटे हैं, राशिद खान हैं। बॉलर्स के अंदर फरीद मलिक, फजल हक फ़ारूकी, मुजीब, नवीन उल हक, नूर अहमद। अगर आप वैसे देखते तो आपको लगता है टीम तो अच्छी है, टीम अच्छी है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्ट्राइक पावर नहीं है यार। यू डोंट फील कि बहुत ज़्यादा स्ट्राइकिंग की पावर इस टीम के पास है, जो शुरुआत से ही समस्या हो जाती है अपने पावर प्ले को ही एक्चुअली अगर ये रहमानुल्लाह गुरबाज ना चले और बाद में आके मतलब गुलबदीन नाइब या फिर वो करीम जन्नत कुछ ऐसा काम ना करें, तो ये टीम ना ये बिलो पार स्कोर बनाती है कि पार के ऊपर नहीं जा पाते हैं, तो ये समस्या है। इब्राहिम ज़ादरान के साथ गुरबाज, नईब, उमरज़ाई वंस अगेन बैटिंग तो ऊपर करते हैं, ही इज़ अ गुड प्लेयर, पर T20 उस स्ट्राइक रेट से नहीं भागते ये। नजीबुल्लाह ज़ादरान छक्के अच्छे मारते हैं पर फास्ट बॉलिंग के सामने थोड़े हल्के हैं। मोहम्मद नबी के ऊपर फोकस रहता है। राशिद खान करीम जन्नत, फजल हक फारूकी, नवीन उल हक और नूर अहमद। और राशिद खान की अगुवाई में जब ये टीम चलेगी तो उम्मीद यही है कि ये टीम अच्छा करेगी, क्योंकि गेंदबाजी जो है इनके पास स्पिन में बहुत बढ़िया है यार। Rashid Khan the captain himself, फिर उसके बाद नूर अहमद है, फिर उसके बाद मुजीबुर रहमान है, उसके बाद मोहम्मद नबी है। आई मीन अगर कंडीशंस इनके मतलब की हुई जो कि हो सकती हैं, they can spin a web. तो इसी वजह से हम बार बार इस टीम को जब देखते हैं हम कहते हैं कि इस टीम के अंदर दमखम है यार, they have it what it takes. पर अभी वो वाला मोमेंट, वो मोमेंट नहीं आया है, वो जो वाटर शेड इवेंट होता है, मे बी दिस वन, पर उसके लिए बैटिंग अच्छी करनी पड़ेगी यार। वीकनेस सिर्फ दो ही स्पेशलिस्ट बैटर्स हैं और दो में से एक जो है वो थोड़े टाइम पहले तक जब कप्तान थे इब्राहिम जादरान, नहीं, he is a very proper proper खेलने वाला बंदा। इतना टाइम आप पावर प्ले अगर आप इनकैश नहीं कर पाए, उसको आपने मैक्सिमाइज नहीं किया तो आगे आप नहीं जा पाते हैं, तो वो एक समस्या आती है। टू बी फेयर ऑलराउंडर बहुत सारे, पर उसमें illusory allrounder in the T twenty format हैं ज़्यादा, तो वो एक और वीकनेस के रूप में आप कह सकते हैं। ग्रुप सी इज़ ऑल्सो, मतलब अगर ग्रुप डी जो है वो प्रॉपर ग्रुप ऑफ डेथ है, this is also not that bad, क्योंकि एक टीम अच्छी टीम बाहर जाएगी। वेस्ट इंडीज़, न्यूजीलैंड और Afghanistan में से एक टीम को बाहर जाना होगा, तो वो टीम कौन सी हो सकती है? I mean that is a huge thing. Papua New Guinea and Uganda में मान के चलो, चलो शायद वो तो ना आगे जा पाए, पर West Indies the team in form, New Zealand अभी बताया बहुत अच्छी टीम है, going to be an interesting one. Players in focus जो रहने वाले हैं वो होंगे राशिद खान एक बार तो फिर दोबारा से, क्योंकि uh, जब से वो सर्जरी के बाद आए हैं उतना अच्छा उनका IPL नहीं रहा था। अब आप uh, इनको बहुत समय तक खामोश तो नहीं रख सकते। आपको लगता है कि इन परिस्थितियों में World Cup के स्टेज पर he is going to spin his web, तो उनके ऊपर मेरा बहुत फोकस रहेगा। नई गेंद के साथ उमर ज़ई, पुरानी गेंद के साथ नवीन उल हक, बीच में बहुत सारे स्पिन, दो ज़्यादा प्लेयर्स इन फोकस। और बैटिंग मुझे लगता है रहमानुल्लाह गुरबाज क्या करेंगे, क्योंकि इब्राहिम ज़ादरान से या फिर बैटिंग के अंदर नीचे भी आई हैव लिमिटेड होप्स, मतलब बहुत ज़्यादा मेरी उम्मीदों का जो बांध जो है बहुत बंधे नहीं हुए हैं, पर गुलबदीन नाइब मार लेते हैं और ऊपर रहमानुल्लाह गुरबाज, करीम जन्नत, आई मीन कप वो ओपनर को आगे से प्रहार करना, सो दैट्स रहमानुल्लाह गुरबाज, तो उनके ऊपर मेरा फोकस बहुत ज़्यादा रहने वाला है। अब आपको ये मुझे बताना है कि क्या लगता है कि Afghanistan क्वालिफाई कर पाएगी, न्यूजीलैंड क्वालिफाई कर पाएगी, ग्रुप सी में से कौन करेगा qualify? Do let me know, comment section आप ही का आप भर दीजिए। आज सुबह मैंने बात की थी ग्रुप डी की, ग्रुप डी के अंदर बांग्लादेश और साउथ अफ्रीका की बात मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। Group D the group of death, उसका नाम ही डी से इसलिए रखा है, डेथ ही कह दिया उसको। तो प्लीज़ वो भी चेकआउट कीजिएगा और बताइएगा कि Bangladesh, South Africa, New Zealand, Afghanistan कौन कौन करने वाला है क्वालिफाई, या इनमें से कोई नहीं करेगा क्वालिफाई, या कोई एक टीम नहीं करेगी qualify. Do let me know, comment section बता दीजिएगा, भर दीजिएगा, like share subscribe comment, notification घंटी और तैयारी। अब आप बहुत दिनों से कह रहे थे कि World Cup की बात करो, ये लीजिए, आपका हुक्म सर आंखों पे है जनाब।